दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों मार्गदर्शन पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी के महत्वपूर्ण प्रश्नों के प्रैक्टिस सेट में आज की वीडियो में हम सॉल्व करेंगे विभिन्न परीक्षाओं जैसे TET, UP TET, CTET, UPPCS प्रारंभिक परीक्षा, असिस्टेंट प्रोफेसर तथा यूजीसी नेट प्रथम प्रश्न पत्र के लिए उपयोगी महत्वपूर्ण प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी के महत्वपूर्ण प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट संख्या 9। दोस्तों आज के प्रैक्टिस सेट का जो पहला प्रश्न है देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा जल जनित रोग नहीं है। ऑप्शन है आपके टाइफाइड, हेपेटाइटिस, हैजा और डेंगू। तो यहाँ पर देखिए सही उत्तर आपका हो जाएगा डेंगू। दोस्तों डेंगू जल जनित रोग नहीं है और डेंगू वायरस के कारण होता है जिसके वाहक मच्छर होते हैं, जबकि टाइफाइड, हैजा, हेपेटाइटिस ये प्रदूषित जल के कारण होते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी प्रदूषक गैस प्राकृतिक रूप से और औद्योगिक गतिविधि के परिणाम स्वरूप दोनों से उत्पन्न नहीं होती है? ऑप्शन है क्लोरोफ्लोरोकार्बन, नाइट्रस ऑक्साइड, मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? क्लोरोफ्लोरोकार्बन, जिसको शॉर्ट में हम सी एफ सी कहा कहते हैं। सी एफ सी या क्लोरोफ्लोरोकार्बन ऐसी प्रदूषक गैस है जो औद्योगिक गतिविधि के परिणाम स्वरूप उत्पन्न होती है, जबकि अन्य तीनों गैसें प्राकृतिक रूप से और औद्योगिक गतिविधियों से उत्पन्न होते हैं, जैसे नाइट्रस ऑक्साइड, मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड। ये प्राकृतिक रूप से और औद्योगिक गतिविधि के परिणाम स्वरूप दोनों से उत्पन्न होती हैं। इनमें से केवल क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो औद्योगिक गतिविधियों से उत्पन्न होती है। अगला प्रश्न है, which of the following types of natural disasters has no definite beginning and end. यानी आपको बताना है कि निम्नलिखित प्राकृतिक आपदाओं में कौन सा किसका निश्चित प्रारंभ और अंत नहीं होता है। ऑप्शन है आपके देखिए भूकंप, भूस्खलन, प्रभंजन यानी हरिकेन और सूखा। तो सही उत्तर है सूखा। दोस्तों सूखा या जिसको ड्राट कहा जाता है इसका निश्चित प्रारंभ और अंत नहीं होता है, जबकि भूकंप, भूस्खलन, हरिकेन इत्यादि का प्रारंभ और अंत के बारे में अनुमान लगाया जा सकता है। अगला प्रश्न है देखिए कि पर्यावरण पर मानवोद्भविक क्रियाओं का प्रभाव निर्धारित करने के लिए कौन सा कारक सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। यानी आपको बताना है कि कौन सा कारक एंथ्रोपोजेनिक एक्टिविटीज़ के लिए जो है सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। तो इसमें सही उत्तर हो जाएगा जनसंख्या, प्रति व्यक्ति धनाढ्यता, संसाधनों का दोहन करने के लिए उपयोग की जाने वाली प्रौद्योगिकी। दोस्तों ये पर्यावरण पर मानवोद्भविक क्रियाओं के प्रभाव को निर्धारित करने के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आपसे पूछा गया है कि हाल में प्रारंभ किए गए वायु गुणवत्ता सूचकांक, दोस्तों इसमें एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है इनमें कौन सा प्रदूषक सम्मिलित नहीं किया गया है? देखिए कार्बन मोनोऑक्साइड, इसके अलावा सूक्ष्म विविक्त पार्टिकुलेट पदार्थ, ओजोन और क्लोरोफ्लोरोकार्बन। तो सही उत्तर है कि भारत में जो वायु गुणवत्ता सूचकांक, जो दोस्तों देखिए भारत में जो वायु गुणवत्ता सूचकांक है उसमें विविक्त कण, nitrogen dioxide, sulphur dioxide, ozone, carbon monoxide, ammonia और सीसा कण हैं। इसमें क्लोरोफ्लोरोकार्बन शामिल नहीं है। तो ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा संयोजन नवीकरणीय प्राकृतिक संसाधन प्रकट करता है? तो नवीकरणीय प्राकृतिक संसाधन क्या होता है? जिसके भंडार में प्राकृतिक और पार-, पारिस्थितिक प्रक्रियाओं द्वारा जो है, रिप्लेस, रिप्लेनिशमेंट होता रहता है। तो इसमें देखिए मछलियाँ, उर्वर मृदा और ताज़ा जल। देखिए दोस्तों मछलियाँ, उर्वर मृदा और ताज़ा जल ये नवीकरणीय प्राकृतिक संसाधन हैं। अन्य में जो है कोई न कोई अनवीकरणीय संसाधन है, जैसे ऑप्शन डी में तेल, और यहाँ पर देखिए प्राकृतिक गैस और, अ, फास्फेट्स, इन सभी के ये सभी नवीकरणीय प्राकृतिक संसाधन नहीं, जबकि मछलियाँ, उर्वर मृदा और ताज़ा जल ये नवीकरणीय प्राकृतिक संसाधन हैं। अगला प्रश्न है, कुल वैश्विक कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन में भारत का योगदान लगभग कितना है? तो भारत का योगदान सात प्रतिशत के आसपास है कुल वैश्विक कार्बन डाइऑक्साइड उत्पादन में। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस देश में प्रति व्यक्ति जल का उपयोग अधिकतम है? ऑप्शन है आपके देखिए, अ, अमेरिका, यूरोपियन यूनियन, चीन और भारत। तो सही उत्तर है देखिए यूएसए यानी संयुक्त राज्य अमेरिका में दोस्तों प्रति व्यक्ति 2842 घन मीटर प्रतिवर्ष अधिकतम जल का उपयोग किया जाता है। भारत में एक हज़ार नवासी घन मीटर प्रतिवर्ष जल का उपयोग, जबकि वैश्विक औसत एक हज़ार तीन सौ पचासी घन मीटर प्रतिवर्ष है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित प्राकृतिक आपदाओं में से कौन सी हाइड्रो मौसमी नहीं है? ऑप्शन है आपके हिमस्खलन, समुद्री कटाव, उष्णकटिबंधीय चक्रवात और सुनामी। तो सही उत्तर है उष्णकटिबंधीय चक्रवात। दोस्तों हिमस्खलन, उष्णकटिबंधीय चक्रवात और सुनामी ये हाइड्रो मौसमी प्राकृतिक आपदाएँ हैं जो जल जनित होती हैं, जबकि जो है समुद्री कटाव, दोस्तों यहाँ पर देखिए सही उत्तर क्या हो जाएगा, यहाँ पर समुद्री कटाव हो जाएगा। ये एक दोस्तों समुद्री कटाव प्राकृतिक क्रिया है। हिमस्खलन, उष्णकटिबंधीय चक्रवात और सुनामी ये हाइड्रो मौसमी हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत सरकार का लघु जल विद्युत परियोजनाओं से वर्ष 2022 तक पावर उत्पादन का कितना लक्ष्य है? तो सही उत्तर है, देखिए सही उत्तर है कि भारत का जो है लघु जल विद्युत परियोजनाओं से 2022 तक 5 गीगावाट पावर उत्पादन का लक्ष्य है। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, किस देश ने हाल में हाइड्रोफ्लोरोकार्बन को चरणबद्ध तरीके से समाप्त करने संबंधी अंतर्राष्ट्रीय करार पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शन है इसमें रवांडा, मोरक्को, दक्षिण अफ्रीका और अल्जीरिया। तो सही उत्तर है दोस्तों रवांडा। रवांडा दोस्तों ये 2016 में, अगस्त 2016 में रवांडा ने हाइड्रोफ्लोरोकार्बन को चरणबद्ध तरीके से समाप्त करने संबंधी अंतर्राष्ट्रीय करार पर हस्ताक्षर किया है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय जलवायु परिवर्तन नीति के भाग के रूप में भारत सरकार की वर्ष 2030 तक नवीकरणीय ऊर्जा की संस्थापित क्षमता को कहाँ तक बढ़ाने की योजना है? तो सही उत्तर है 2030 तक इसे 350 गीगावाट नवीकरणीय ऊर्जा की क्षमता को बढ़ाने का लक्ष्य भारत के राष्ट्रीय जलवायु परिवर्तन नीति के अंतर्गत शामिल है। अगला प्रश्न है दोस्तों, ग्रामीण घरों में नाइट्रोजन ऑक्साइड प्रदूषण का स्रोत हो सकता है कैसे? देखिए इसमें देखिए दोस्तों, धूम्र निकास की सुविधा रहित गैस चूल्हा, लकड़ी चूल्हा और मिट्टी तेल वाले हीटर। तो ये एक दो तीन तीनों सही हैं, जो कि ग्रामीण घरों में नाइट्रोजन ऑक्साइड प्रदूषण का स्रोत धूम्र निकास की सुविधा युक्त गैस चूल्हा, लकड़ी चूल्हा और मिट्टी के तेल वाले हीटरों से होता है। तो इसलिए एक दो तीन ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा वायु प्रदूषण मनुष्य के स्वास्थ्य और जलवायु को भी प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करता है? ऑप्शन देखिए, कजली या सूत, सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन के ऑक्साइड या क्लोरोफ्लोरोकार्बन। तो सही उत्तर है दोस्तों, घरेलू औद्योगिक वाहनों से निकलने वाला धुआं, जिसको सूत या सूट कहा जाता है, आम भाषा में इसको कजली या कालिख या कजली या कालिख कहा जाता है। ये मनुष्य के स्वास्थ्य और जलवायु पर प्रत्यक्ष प्रभाव डालता है। अगला प्रश्न है देखिए कि बांग्लादेश और भारत के कुछ भागों में भूजल में आर्सेनिक प्रदूषण का कारण क्या है? तो सही उत्तर है बांग्लादेश और कुछ भागों में, भारत के कुछ भागों जैसे पश्चिम बंगाल, असम, झारखंड में भूजल में आर्सेनिक प्रदूषण पाया जाता है और इसका प्रमुख कारण प्राकृतिक स्रोत है। प्राकृतिक स्रोतों में मुख्य नदियों और अन्य बड़े जल स्रोतों के माध्यम से भूजल में आर्सेनिक की मात्रा बढ़ जाती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, सूची एक का सूची दो से सुमेलन करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं विश्व स्वास्थ्य दिवस ये कब मनाया जाता है? सात अप्रैल को, एक का चौथा हो जाएगा। विश्व जनसंख्या दिवस ग्यारह जुलाई को मनाया जाता है। विश्व ओजोन दिवस 16 सितंबर को और विश्व एड्स दिवस 1 दिसंबर को मनाया जाता है। तो इस आधार पर सही उत्तर आपका हो जाएगा चार, तीन, एक और दो। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन बी सही हो जाएगा, चार, तीन, एक और दो आपका सही सुमेलन है।
अगला प्रश्न है, भारत की नदियों में निम्नलिखित में से किसको प्रदूषण का प्रमुख स्रोत माना जाता है? तो सही उत्तर है अशोधित वाहित मल। दोस्तों जो है अशोधित वाहित मल जो है वो भारत की नदियों में प्रदूषण का सबसे महत्वपूर्ण या प्रमुख स्रोत माना जाता है, क्योंकि अपने यहाँ सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट जो हैं बहुत कम मात्रा में हैं और अब इनका विकास किया जा रहा है ताकि वाहित मल को सीधे नदियों में जाने से रोका जा सके। अगला प्रश्न है दोस्तों, ताप विद्युत संयंत्रों में उत्पादित फ्लाई ऐश एक पर्यावरण हितैषी संसाधन है जिसका उपयोग किसमें किया जा सकता है? तो यहाँ पर देखिए, सूक्ष्म पोषक के रूप में कृषि में, बंजर भूमि के विकास में, बांध और जलधारण संरचनाओं में और ईंट उद्योग में। तो सही उत्तर है दोस्तों फ्लाई ऐश का उपयोग इन सभी में किया जा सकता है। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि शहरी क्षेत्रों में नाइट्रोजन ऑक्साइड के कारण जो है प्रदूषण का प्रमुख स्रोत क्या है? तो सही उत्तर है शहरी क्षेत्रों में दोस्तों सड़क परिवहन जो है ये नाइट्रोजन ऑक्साइड का प्रमुख स्रोत है और सड़क परिवहन से निकलने वाला धुएं से सर्वाधिक नाइट्रोजन ऑक्साइड निःसृत होता है शहरी क्षेत्रों में। अगला प्रश्न है, वर्ष 2022 तक बायोमास से विद्युत उत्पादन हेतु सरकार का लक्ष्य कितना निर्धारित किया गया है? तो ये 10 गीगावाट निर्धारित किया गया है 2022 तक बायोमास से विद्युत उत्पादन का लक्ष्य। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित ऊर्जा ईंधनों में से कौन सा ईंधन पर्यावरण के लिए सबसे अनुकूल है? यहाँ पर आप देखिए कौन सा ईंधन, इसमें देखिए डीजल, बायोगैस, कोयला और पेट्रोल। तो सही उत्तर है बायोगैस। बायोगैस ईंधन पर्यावरण के लिए सबसे अनुकूल और हितैषी ईंधन है। अगला प्रश्न है, कौन सा मौसम संबंधी खतरा है? हिमानी, तटीय कटाव, भूस्खलन या बर्फानी तूफान? तो सही उत्तर है दोस्तों बर्फानी तूफान मौसम संबंधी खतरा है, जबकि हिमानी, भूस्खलन और तटीय कटाव ये सभी प्राकृतिक प्रक्रियाएं हैं। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, संकल्पित राष्ट्रीय निर्धारण अवदान के रूप में भारत सरकार द्वारा अतिरिक्त वन और वृक्ष व्याप्ति के माध्यम से वर्ष 2030 तक किस सीमा तक अतिरिक्त कार्बन सिंक यानी कार्बन डाइऑक्साइड समतुल्य के रूप में सृजित करने का प्रस्ताव है? ऑप्शन है देखिए तीन दशमलव पाँच से चार बिलियन टन, दो दशमलव पाँच से तीन बिलियन टन, एक दशमलव पाँच से दो बिलियन टन और एक से एक दशमलव पाँच बिलियन टन। तो सही उत्तर है 2030 तक दोस्तों संकल्पित राष्ट्रीय अवदान के रूप में भारत सरकार द्वारा दो दशमलव पाँच तीन बिलियन टन कार्बन डाइऑक्साइड के समतुल्य अतिरिक्त कार्बन ह्रास सृजित करने का प्रस्ताव है। तो सही उत्तर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा सही उत्तर।
अगला प्रश्न है दोस्तों, यहाँ पर देखिए कि भारत सरकार ने वर्ष 2022 तक सभी नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों से कुल विद्युत उत्पादन में सौर ऊर्जा के कितने प्रतिशत भाग को प्राप्त करने का लक्ष्य रखा है? तो ये है दोस्तों लगभग सत्तावन दशमलव एक प्रतिशत सभी नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों से कुल विद्युत उत्पादन में सौर ऊर्जा का प्रतिशत निर्धारित करने का लक्ष्य रखा है। अगला प्रश्न है, चक्रवात हुदहुद किस राज्य के तट से टकराया था? तो दोस्तों हुदहुद जो है, हुदहुद चक्रवात ये आंध्र प्रदेश तट से टकराया था। अगला प्रश्न है, देखिए किसी देश में कुल कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन के संबंध में सही क्रम क्या है? तो देखिए सबसे अधिक कार्बन डाइऑक्साइड का उत्पादन चीन, उसके बाद यूएसए, फिर भारत और रूस। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। तो विभिन्न देशों में जो कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन होता है इसमें सबसे ज़्यादा चीन, चीन के बाद संयुक्त राज्य अमेरिका, तीसरे पर भारत और चौथे स्थान पर रूस है। अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए मानव उत्पत्ति संबंधी स्रोतों में से कौन सा गैसीय प्रदूषक तत्व क्लोरोफ्लोरोकार्बन वायु में है, आपको बताना है। तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा फोम उद्योग। दोस्तों फोम उद्योग मानव उत्पत्ति संबंधी स्रोत है जिसके चलते वायु में गैसीय प्रदूषक तत्व क्लोरोफ्लोरोकार्बन की वृद्धि होती है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी घटना एक प्राकृतिक खतरा नहीं है? दावाग्नि, बिजली का उधना, भूस्खलन या रासायनिक संदूषण। तो सही उत्तर है रासायनिक प्रदूषण या रासायनिक संदूषण। दोस्तों ये जो है प्राकृतिक खतरा नहीं है, ये मानव जनित खतरे में शामिल है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस प्रदूषक के कारण मानव को कैंसर हो सकता है? कीटनाशक, पारा, सीसा या ओजोन। तो सही उत्तर है सीसा। सीसा या लेड एक प्रमुख प्रदूषक है जिसके कारण मानव को कैंसर हो सकता है और शीशा युक्त वायु यानी धूल या धुएँ में सांस लेने से मानव में कैंसर, मस्तिष्क रोग, किडनी की बीमारी जैसी घातक बीमारियाँ हो सकती हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, शहरी क्षेत्रों को ऐसे वायु प्रदूषक को चिन्हित कीजिए जिससे मनुष्य की आँखों और श्वसन नली दोनों में जलन होती है। सही उत्तर है नाइट्रोजन के ऑक्साइड। दोस्तों शहरी क्षेत्रों में नाइट्रोजन का ऑक्साइड ऐसा वायु प्रदूषक है जिससे मनुष्य की आँखों और श्वसन नली में जलन होती है और ओजोन भी दोस्तों शहरी क्षेत्रों में जो है प्रदूषण का महत्वपूर्ण कारक है। अगला प्रश्न है, भारत की बड़ी-बड़ी नदियों में जल प्रदूषण का सबसे बड़ा स्रोत क्या है? तो सही उत्तर है असंसाधित मल जल। दोस्तों जो है सीवेज, जो है सीवेज वाटर, ये बहुत ही महत्वपूर्ण नदी प्रदूषण का सबसे बड़ा स्रोत है।
अगला प्रश्न है, संपोषणी विकास का लक्ष्य निम्नलिखित में से किस वर्ष तक प्राप्त करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? 2030। दोस्तों, संपोषक विकास का लक्ष्य 2030 तक प्राप्त करने का लक्ष्य रखा गया है। और आप जानते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट विकास की वह अवधारणा है जिसमें पर्यावरण को नुकसान पहुंचाए बिना वर्तमान विकास को जारी रखना होता है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा नवीकरणीय प्राकृतिक स्रोत नहीं है? स्वच्छ वायु, ताज़ा पानी, उर्वर मिट्टी और नमक। तो इसमें से आपको बताना है कि कौन सा नवीकरणीय स्रोत नहीं है। तो सही उत्तर हो जाएगा नमक। दोस्तों, नवीकरणीय प्राकृतिक स्रोत वो होते हैं जिनके भंडार में प्राकृतिक या पारिस्थितिकी क्रियाओं के द्वारा पुनर्स्थापन होना रहता है। स्वच्छ वायु, उर्वर मिट्टी, ताज़ा पानी, जबकि नमक प्राकृतिक स्रोतों की श्रेणी में नहीं आता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा प्रदूषक श्वसन तंत्र से जुड़ी बीमारियों का मुख्य कारण होता है? विलंबित सूक्ष्म कण, नाइट्रोजन ऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड और वाष्पशील कार्बनिक यौगिक। तो दोस्तों, वाष्पशील कार्बनिक यौगिक प्रमुख प्रदूषक है जो श्वसन तंत्र से जुड़ी बीमारियों का मुख्य कारण होता है। नाइट्रोजन ऑक्साइड हाइड्रोजन के साथ मिलकर सूर्य और उच्च ताप पर अभिक्रिया करके ओजोन का निर्माण करते हैं। ओजोन श्वसन तंत्र की बीमारियां पैदा करता है और कार्बन मोनोऑक्साइड रक्त में घुलकर शरीर की ऑक्सीजन वहन क्षमता को खत्म कर देता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रदूषक मानव के श्वसन मार्ग को प्रभावित करता है? आपको बताना है। Carbon monoxide, nitric oxide, sulphur dioxide या एरोसोल। तो दोस्तों, सल्फर डाइऑक्साइड एक रासायनिक घटक है और ये तीव्र गंधयुक्त एक तीक्ष्ण विषैली गैस है जो कई प्रकार की औद्योगिक प्रक्रियाओं और ज्वालामुखी द्वारा निःसृत होती है और ये मानव के श्वसन मार्ग यानी रिस्पायरेटरी जो सिस्टम है उसको प्रभावित करती है और फेफड़ों की गंभीर बीमारी पैदा करती है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी प्रदूषित करने वाली वस्तु परिवहन क्षेत्र से नहीं उत्सर्जित की जाती है? ऑप्शन है oxide of nitrogen, chlorofluorocarbon, carbon monoxide और पॉलीएरोमेटिक हाइड्रोकार्बन। तो सही उत्तर है दोस्तों, परिवहन क्षेत्र से क्लोरोफ्लोरोकार्बन का उत्सर्जन नहीं होता है और जबकि क्लोरोफ्लोरोकार्बन रेफ्रिजरेटर, एयर कंडीशनर और एरोसोल के अनुप्रयोग और विलायक के तौर पर इसका जो है उत्सर्जन होता है, जबकि नाइट्रोजन के ऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड और पॉली एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन ये परिवहन क्षेत्र से उत्सर्जित होती हैं।
अगला प्रश्न है, मृदा में प्रदूषण का स्रोत निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है? देखिए, परिवहन क्षेत्र, कृषि क्षेत्र, तापीय ऊर्जा संयंत्र या हाइड्रो पावर प्लांट। तो सही उत्तर है हाइड्रो पावर प्लांट। दोस्तों, जल विद्युत परियोजना में गिरते हुए या बहते हुए जल की ऊर्जा से विद्युत उत्पादन किया जाता है और ये ऊर्जा का एक नवीकरणीय स्रोत और दुर्लभ ईंधन संसाधनों की रक्षा करता है। ये प्रदूषण रहित है, इसलिए पर्यावरण के अनुकूल है और ये एक प्रकार से मृदा में प्रदूषण का स्रोत नहीं है, जबकि परिवहन, कृषि क्षेत्र और तापीय ऊर्जा संयंत्र ये मृदा में प्रदूषण के स्रोत हैं। कृषि क्षेत्र में आप जानते हैं अत्यधिक उर्वरक और कीटनाशकों का प्रयोग भी सॉयल पोल्यूशन के लिए जिम्मेदार है। अगला प्रश्न है, पारिस्थितिकी पद चिन्ह क्या निरूपित करता है? तो पारिस्थितिकी पद चिन्ह या इकोलॉजिकल फुटप्रिंट जो है दोस्तों, ये क्या निरूपित करता है? तो सही उत्तर है पारिस्थितिकी पद चिन्ह जो है ये संसाधनों की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए उत्पादक भूमि और जल के क्षेत्र को निरूपित करता है। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि दुनिया भर में जल प्रदूषण में सबसे ज़्यादा योगदान देती है? देखिए, कृषि, जल विद्युत पावर उत्पादन, उद्योग और शहरीकरण। तो ये देखिए, कृषि क्षेत्र की गतिविधि जो है ये दुनिया भर में जल प्रदूषण में सबसे ज़्यादा योगदान देती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा उपागम मानव पर्यावरण अन्योन्य क्रिया की समस्या से संबंधित सर्वाधिक व्यापक उपागम है? ऑप्शन है प्राकृतिक संसाधन संरक्षण उपागम, शहरी औद्योगिक समृद्धि उन्मुख उपागम, ग्रामीण कृषि समृद्धि उन्मुख उपागम या वाटरशेड विकास उपागम। तो सही उत्तर है वाटरशेड विकास उपागम। दोस्तों, ये मानव पर्यावरण अन्योन्य क्रिया की समस्या से संबंधित सर्वाधिक व्यापक उपागम है और ये सूखा प्रवण क्षेत्र कार्यक्रम, मरुभूमि विकास कार्यक्रम, भूमि विकास बैंक, भूमि विकास के समेकित बंजर भूमि विकास कार्यक्रम का संशोधित कार्यक्रम है और ये मृदा ह्रास पर रोक लगाती है और वर्षा जल एकत्रीकरण करके भूजल स्तर को भी ये भरण का कार्य करती है। अगला प्रश्न है, देखिए, जापान में मिनीमाटा आपदा किस प्रदूषण के कारण उत्पन्न हुई थी? तो आप जानते हैं जापान में दोस्तों पारा के कारण मिनीमाटा व्याधि उत्पन्न हुई थी। अगला प्रश्न है, ताज़ा जलाशयों में जैविक प्रदूषण का प्राथमिक स्रोत क्या है? तो सही उत्तर है ताज़ा जलाशयों में जैविक प्रदूषण का प्राथमिक स्रोत मलजल का बहिस्राव है। और दोस्तों मल जल का बहिस्राव घरेलू और सार्वजनिक मल जल में मुख्यतः भोजन अवशेष, घर में प्रयुक्त जल और शौचालयों में प्रयुक्त जल होता है और इसमें अनेक प्रकार के जीवाणु, खमीर, फफूंद होते हैं।
अगला प्रश्न है, देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के अध्यक्ष कौन हैं? आपको बताना है। तो सही उत्तर है राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं, इसलिए नरेंद्र मोदी दोस्तों राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के अध्यक्ष हैं। इसको एनडीएमए यानी नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित ग्रीन हाउस गैसों में कौन सी वायुमंडल में लघुत्तम समय तक ठहर पाती है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन, कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन या नाइट्रस ऑक्साइड। तो सही उत्तर है मीथेन गैस। दोस्तों मीथेन गैस वायुमंडल में सबसे कम समय तक रुक पाती है क्योंकि इसका मोलर द्रव्यमान अन्य गैसों की अपेक्षा कम होता है। अगला प्रश्न है, नागोया प्रोटोकॉल या नागोया उपसंधि किससे संबंधित है? तो सही उत्तर है दोस्तों 29 अक्टूबर 2010 को नागोया जापान में जैव विविधता पर एक सम्मेलन जारी किया गया था, सम्मेलन किया गया था, जो कि बायोडाइवर्सिटी से संबंधित है। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। तो देखिए नागोया उपसंधि या नागोया प्रोटोकॉल बायोडाइवर्सिटी यानी जैव विविधता से संबंधित है। अगला प्रश्न है, मैक्सिमम सूट किससे रिलीज किया जाता है? यानी आपको बताना है कि सर्वाधिक कज्जल या कालिख किससे निकलता है। देखिए पेट्रोल वाहन, सीएनजी वाहन, डीजल वाहन या तापीय शक्ति संयंत्र। तो सही उत्तर है थर्मल पावर प्लांट। तापीय शक्ति संयंत्रों से दोस्तों सर्वाधिक कालिख निःसृत होता है। अगला प्रश्न है, देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है कि सतही ओजोन किससे उत्पन्न होती है। ऑप्शन है परिवहन क्षेत्र, सीमेंट संयंत्र, वस्त्र उद्योग या रासायनिक उद्योग। तो सही उत्तर है दोस्तों जीवाश्म ईंधनों के दहन से सतही ओजोन गैस निःसृत होती है। तो यहाँ पर जीवाश्म ईंधन में सबसे अधिक परिवहन क्षेत्र में जीवाश्म ईंधनों का दहन होता है और सतही ओजोन इसी से यानी परिवहन क्षेत्र से उत्पन्न होती है। अगला प्रश्न है, भारत में सबसे अधिक होने वाली प्राकृतिक आपदा कौन सी है? आपको बताना है। भूकंप, बाढ़, भूस्खलन और ज्वालामुखी। तो सबसे ज़्यादा भारत में बाढ़ आती है और भारत में ज्वालामुखी जैसी प्राकृतिक आपदा का सामना नहीं करना पड़ता है। भूकंप और भूस्खलन जैसी प्राकृतिक आपदा का सामन, सामना तो करना पड़ता है, लेकिन बाढ़ जो है सबसे अधिक आती है भारत में। अगला प्रश्न है, पेयजल में उचित से अधिक मात्रा होने पर क्रोमियम एक संदूषक के रूप में कार्य करता है, किसके लिए? तो सही उत्तर है यकृत यानी गुर्दा संबंधी समस्या के लिए। दोस्तों पेयजल में उचित मात्रा से अधिक क्रोमियम होने पर इस मानव शरीर पर व्यापक प्रभाव पड़ता है और इससे रक्त कणिकाएं, रक्त कोशिकाएं, यकृत और गुर्दा प्रभावित होते हैं क्रोमियम की मात्रा अधिक होने पर।
अगला प्रश्न है दोस्तों, चिपको मूवमेंट या चिपको आंदोलन सबसे पहले किसके द्वारा प्रारंभ किया गया था? तो सही उत्तर है सुंदरलाल बहुगुणा द्वारा। दोस्तों, चिपको आंदोलन का प्रारंभ पर्यावरण और वन संरक्षण के लिए सुंदरलाल बहुगुणा द्वारा किया गया था। वैसे इस आंदोलन को प्रारंभ करने का श्रेय गौरा देवी नामक महिला को जाता है। अगला प्रश्न है, देखिए कौन सा प्राकृतिक प्रकोप संपत्ति और जीवन को अधिकतम नुकसान पहुंचाता है? जल प्रकोप, जल मौसमी प्रकोप, भूवैज्ञानिक प्रकोप या भू रासायनिक प्रकोप। तो भारत के संदर्भ में यहाँ जीवन और संपत्ति को सर्वाधिक क्षति पहुंचाने वाली आपदा मौसमी जल प्रकोप होता है। तो सही उत्तर है जल मौसमी प्रकोप दोस्तों, ऑप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा मीथेन का स्रोत है? आर्द्र स्थल, फोम उद्योग, तापीय विद्युत संयंत्र या सीमेंट उद्योग। तो आर्द्र स्थल या नम भूमियां दोस्तों मीथेन गैस के उत्सर्जन के महत्वपूर्ण स्रोत हैं। अगला प्रश्न है कि ईंधन बैटरी में चालित वाहन में ऊर्जा किसके दहन से प्राप्त होती है? ऑप्शन है आपके मीथेन, हाइड्रोजन, एलपीजी या सीएनजी। तो सही उत्तर है दोस्तों ईंधन बैटरी चालित वाहन में ऊर्जा हाइड्रोजन के दहन द्वारा प्राप्त होती है। सही उत्तर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, प्रत्येक बालक के लिए एक पेड़ का नारा किस आशय से गढ़ा गया था? देखिए, सामाजिक वन कार्यक्रम, स्वच्छ वायु कार्यक्रम, भूमि संरक्षण कार्यक्रम या फिर पर्यावरण सुरक्षा कार्यक्रम। तो सही उत्तर ऑप्शन डी हो जाएगा। पर्यावरण सुरक्षा कार्यक्रम के तहत दोस्तों प्रत्येक बालक के लिए एक पेड़ यानी a tree for each child ये नारा गढ़ा गया था। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से बायोगैस का मुख्य तत्व कौन सा है? तो सही उत्तर है, आप जानते हैं बायोगैस में मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड होती है। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। और इस गैस में बहुत थोड़ी सी मात्रा में हाइड्रोजन सल्फाइड और कुछ अन्य गैसें भी होती हैं। अगला प्रश्न और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है दोस्तों, क्योटो प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? ओजोन अवक्षय, खतरनाक अपशिष्ट, जलवायु परिवर्तन या नाभिकीय ऊर्जा से। तो सही उत्तर है जलवायु परिवर्तन से संबंधित है दोस्तों क्योटो प्रोटोकॉल। और जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र ढांचा अभिसमय के तहत क्योटो प्रोटोकॉल एक अंतर्राष्ट्रीय संधि है जो औद्योगिक देशों द्वारा ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन पर प्रतिबंध लगाती है। तो ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन पर प्रतिबंध से संबंधित ये जो क्योटो प्रोटोकॉल है उन्नीस सौ सत्तानवे में हस्ताक्षरित की गई थी और ये 2005 फरवरी 2005 से क्योटो प्रोटोकॉल प्रभावी है। और इस प्रोटोकॉल का उद्देश्य जलवायु परिवर्तन जैसी वैश्विक पर्यावरणीय आपदा से बचाना है।
तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो पर्यावरण और पारिस्थितिकी तथा पर्यावरणीय अध्ययन से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपके आगामी विभिन्न परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। दोस्तों, वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।